तो देखिए आपका भी ईमेल का जो Result आया है उसमें किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपका नंबर कम है तो समझिए कि वो Result जो है गलत, कोई भी सब्जेक्ट हो। यहाँ पर चार सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं, पाँच, एक, दो, तीन, चार, चार सब्जेक्ट में किसी में भी आपका अगर नंबर कम है तो समझिए कि वो Result गलत है। क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं जो, जो Result भेजे गए हैं ncvt के द्वारा, तो ऊपर में साफ-साफ लिखा है you have passed the C T S A I T T S 2023 exam and your result is as follow. यहाँ पर आपका क्लियरली यहाँ पर लिख दिया गया है ऊपर में ही कि आप जो है एग्ज़ाम को पास कर चुके हैं, तो फिर आपका नंबर कम आना का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। यहाँ पर देख सकते हैं इस स्टूडेंट का क्या हुआ है कि ट्रेड थ्योरी में 100 नंबर का एग्जाम होता है, यहाँ पर आपका जो पासिंग मार्क्स है 33 नंबर, लेकिन इसका आया है केवल 30 नंबर। अगर 30 नंबर ये सही है तो ये पास कहाँ से हुआ, ये तो फेल हो गया, ये पास तो पास का तो सवाल ही नहीं उठता है। और जो ncvt ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर जो अपलोड किया है वहाँ पर कहा है हम केवल सक्सेसफुल, सक्सेसफुल स्टूडेंट का ही Result Email करेंगे, हम केवल सक्सेसफुल स्टूडेंट का ही Result Email करेंगे, यानी कि जितने का भी ईमेल पर Result आया है वो सारे क्या है, पास है, एक तरह से कह सकते हैं पास है। और यहाँ पर डायरेक्टली क्लियर लिखा है पास्ट, और यहाँ पर जब कोई पास होगा तभी तो कोई कंग्रेचुलेशंस कहेगा, अगर आप फेल होंगे तो कोई कंग्रेचुलेशंस नहीं कहेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि इन्होंने भी कंग्रेचुलेशंस कहा है। और मैं आपको नीचे की तरफ ले जाऊँ तो यहाँ पर नीचे में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी उन्होंने लिखा है we congratulate you on your success, मतलब कि आपके सक्सेस के लिए वो कंग्रेचुलेट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपका नंबर कम है तो आप फेल हो गए तो सक्सेस कहाँ से हुआ। And wish for a bright future, अभी ही मेरा फ्यूचर ख़राब हो गया, मतलब कि जो नंबर हमारा कम आया है यानी कि फेल हो गए हैं तो हमारा अभी ही फ्यूचर ख़राब हो गया है, तो हम आगे की ब्राइट फ्यूचर की बात कैसे कर रहे हैं। तो ये इस तरह से पता चल रहा है कि ये जो Result है ये गलत है। और यहाँ पर देख भी सकते हैं, यहाँ पर लिखा है please note this that this is an information email, ये केवल एक इंफॉर्मेशन ईमेल है and can not be used as the proof of passing, ये पासिंग के प्रूफ के रूप में यूज नहीं हो सकता, यानी कि पास किए हैं तभी ये पासिंग के रूप में यूज नहीं हो सकता है। C T S A I T T 2023 the certificate and the marksheet will be available at your I T I on the convocation day 17 September 2023। ये जो आपका Result जो है 17 सितंबर 2023 से आपका जो Result है iti में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए इस Result को आप गलत ही मानकर चलिए, और मैं बता देता हूं कि आपको दो चीज़ क्या-क्या करना है। तो चलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आपको पहला क्या करना होगा। सभी लोग जिनका जिनका Result में गड़बड़ी महसूस हो रहा है वो इस ईमेल आईडी पर, ये हमारा ईमेल आईडी है support at the rate N C V T M I S dot in, इस पर आपको क्या करना है कि अपना जो गलत Result है उसका स्क्रीनशॉट लेकर और जो गलत है उसके बारे में पूरा डिटेल लिखकर इस पर आप भेज दीजिए।
और दूसरा बात क्या कर सकते हैं कि आप जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा। WhatsApp Group जो मैंने अभी नया नया बनाया है, क्योंकि देख रहा हूँ काफ़ी लड़के का जो Result है वो गलत आ रहा है, तो इस व्हाट्सएप नंबर पर अपना जो है Result को भेज दीजिए, ताकि मैं मैं जो है इस Result को डायरेक्ट सपोर्ट जो है ncvt के ऑफिशियल वेबसाइट पर भेज दूँ या फिर ईमेल आईडी पर भेज दूँ। सारे लड़के का एक साथ ही मैं भेज दूँगा। इसलिए आप जो अपना स्क्रीनशॉट जो आपको गलत महसूस हो रहा है वो सारा लिखकर मुझे भेज दीजिए, WhatsApp Group में भेज दीजिए। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत हो तो मुझे मैसेज कीजिए, वही WhatsApp Group में आप मुझे जो भी दिक्कत आती है उसके अनुसार आप उस ग्रुप में मैसेज कीजिए।